गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Dhara Srivastava, आपकी English टीचर। बच्चों, हम लोगों ने the kite poem complete कर ली है और आपको एक्सप्लेन कर दिया गया था वीडियो की हेल्प से। सभी समझ भी गए हैं क्योंकि सभी के आंसर्स आ गए हैं मेरे पास। तो I hope कि सभी को समझ में पोएम आ गई होगी। उसके बावजूद अगर किसी को कोई डाउट है किसी बच्चे को पोएम को लेकर के तो वो पूछ सकता है। बच्चों, आपकी जो काइट पोएम पढ़ाई गई थी उसमें एक क्वेश्चन था एक्टिविटी का, तो वो काइट की एक्टिविटी है। तो आप सभी बच्चे एक काइट बनाएंगे कलरफुल। संडे है आपका, सैटरडे है आज, सैटरडे आपका फंडे होता है, सैटरडे संडे आप इंक्लूड कर लें दोनों दिन। आप सभी एक बहुत अच्छी सी काइट बनाएंगे और उसकी फ़ोटो मुझे भेजेंगे। ये आपकी एक्टिविटी होगी और इसके साथ ही हमारा काइट चैप्टर फिनिश हो जाएगा। आज हम चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट करने वाले हैं। ये है आपका Taro's Reward. रिवार्ड मतलब पुरस्कार या किसी भी चीज़ के लिए दी गई या पाई गई प्राइस। तो टैरो नाम का एक बच्चा है, उसकी ये कहानी है। मैं आज आपको ये चैप्टर के कुछ पैराग्राफ्स एक्सप्लेन करूंगी। आप सभी मेरे साथ बैठे हैं। I hope सबके पास ये बुक होगी और बुक अगर नहीं है तो पीडीएफ मैं आप सभी को शेयर कर दूंगी। आप सभी उस पीडीएफ की हेल्प से इस चैप्टर को पढ़ सकेंगे। तो स्टार्ट करते हैं Taro's Reward. तो वेरी फर्स्ट पैरा से स्टार्ट करते हैं। A young woodcutter named Taro lived with his mother and father on a lonely hillside. Young मतलब नौजवान, वुडकटर मतलब लकड़हारा, जो लकड़ियाँ काटते हैं उन्हें वुडकटर कहते हैं। ने टैरो बच्चे का नाम है। Lived with his mother and father on a lonely hill side. Lonely मतलब शांत, अकेला। हिल साइड मतलब जो पहाड़ियाँ होती हैं उनके साइड पर रहने के लिए उनका उनका घर था। तो a young wood cutter named Taro lived with his mother and father. अपने माँ बाप के साथ टैरो एक पहाड़ी के साइड पर रहता था। All day long he chopped wood in the forest. पूरे पूरे दिन वो जंगल में जा कर के लकड़ियाँ काटा करता था। चॉप्ड मतलब, चॉप मतलब काटना होता है। जैसे घर पे आप प्याज काटते हैं वैसे लोग लकड़ियाँ काटते हैं, काटने को चॉप कहा जाता है। Though he worked very hard he earned very little money. हालांकि वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत से काम करता था लेकिन वो बहुत कम पैसे कमाता था। This made him sad for he was a thought, thoughtful son and wanted to give his old parents everything they needed. तो ये बहुत कम पैसे कमाता था इसलिए वो बहुत दुखी रहता था। दुखी वो इसलिए भी रहता था क्योंकि वो अपने माँ बाप को हर ज़रूरत की चीज़ें देना चाहता था और हर ज़रूरत की चीज़ देने के लिए उसके पास पैसे बहुत ही कम थे, इसलिए वो थोड़ा उदास रहता था।
वन इवनिंग, एक शाम की बात है, when Taro and his parents were sitting in a corner of their hut, a strong and strong wind began to blow. एक शाम की बात है जब टैरो और उसके पेरेंट्स घर के, उनका घर था, जो हट थी, झोपड़ी, उनका जो घर थी, उसके किनारे बैठे हुए थे, उसके एक कोने पे, तभी एक स्ट्रॉन्ग विंड चलने लगी। ब्लो मतलब हवा का बहना, स्ट्रॉन्ग मतलब तेज़ हवा, एक बहुत ही तेज़ हवा बहने लगी। It whistled through the cracks of the hut and everyone felt very cold. जब हवा चलती है तो सरसराहट की आवाज़ आती है, तो उनके जो हट था, हट मतलब कच्चा मकान सभी को पता है, तो उसमें बहुत सारे क्रैक्स होते हैं, तो उन क्रैक्स से होकर के जब वो हवा गुजर रही थी तो उन सबको बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही थी। Suddenly Taro's father said, I wish I had a cup of sake, it would warm me and do my old heart good. तभी जब उन सबको ठंड लगने लगी, तभी सडनली अचानक से टैरो के पापा ने कहा, I wish, काश, I had a cup of sake, sake उनके पापा ने कहा कि काश मुझे एक कप साके का मिल जाता। साके, साके एक जापानीज़ डिश होती है, ठीक है, एक तरह की ड्रिंक होती है जो जापानीज़ लोग पिया करते हैं, ठीक है, गरम गरम डिश होती है। डिश क्या कहेंगे उसे, ड्रिंक कहना बेहतर होगा, ठीक है। तो वो एक तरह की ड्रिंक की वो चाहत रख रहे थे कि काश मुझे एक कप साके मिल जाता। It would warm मी, वो मुझे गर्माहट प्रदान करता, and do my old heart a good, और मेरे बूढ़े हृदय, मेरे बूढ़े दिल को थोड़ी सी अच्छा, थोड़ा अच्छा फील होता अगर मैं वो ड्रिंक पीता। तो this made Taro sadder than ever, ये सुन के टैरो पहले से और ज़्यादा दुखी हो गया। For the heart warming drink called sake was very expensive, क्योंकि जो ड्रिंक के उनके पापा बात कर रहे थे वो ड्रिंक बहुत ही महँगी आती है। How do I earn more money, मैं और पैसे कैसे कमाऊं? He asked himself. तारो, टैरो ने खुद से कहा कि मैं और पैसे कहाँ से कमाऊं? How do I get a little sake for my poor old father, उसने सोचा कि मैं और पैसे कहाँ से कमाऊं कि मैं अपने बूढ़े पापा को ये ड्रिंक ला करके दे पाऊँ। He decided to work harder than before, फिर उसने डिसाइड किया कि मैं पहले से भी और ज़्यादा मेहनत करूँगा। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगले दिन, Taro jumped out of bed earlier than usual and made his way to the forest. अगले सुबह Taro jumped out of bed, अपने बेड से कूदा, कूदा मतलब अचानक से उठा, ठीक है। वो रो, रोज जिस टाइम पे उठता था, इस आज के दिन वो उससे और भी पहले उठा। And made his way to the forest और वो जंगल की ओर चल पड़ा। He chopped and cut chopped and cut as the sun climbed वो पेड़ों को चॉप करता रहा, कट करता रहा। कट करना मतलब बड़े बड़े पीसेस में कट करना और चॉप मतलब छोटे छोटे पीसेस में कट करना, ठीक है? ये डिफरेंस है, ये बात आप लोग समझेंगे। He chopped and cut chopped and cut as the sun climbed जैसे जैसे दिन चढ़ रहा था, सूरज ऊपर जा रहा था, वो अपना काम कर रहा था। As soon he was sorry and soon he was so warm that he had to take off his jacket और धीरे धीरे गर्मी इतनी बढ़ने लगी क्योंकि दिन चढ़ने लगा था और वो जंगल में लकड़ियाँ काट रहा था, मेहनत कर रहा था तो उसे गर्मी लग रही थी, इसलिए उसने अपना जैकेट उतार दिया। His mouth was dry उसका मुँह सूख गया था and his face was wet with sweat और उसके चेहरे पे पूरा पसीना आ गया था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा था। तो जब मेहनत करते हैं तो पसीना आता है और आपका गला भी सूखता है, ठीक है? तो ये सारी कंडीशंस भी टारो के साथ हो रही थी। My poor old father he thought if only he was as warm as I उसने सोचा कि मेरे बूढ़े पिताजी, काश उन्हें भी इस तरह से गर्मी फील होती जैसे मुझे हो रही है। जैसे टैरो काम कर रहा है तो उसे ठंड नहीं लग रही है तो वो गर्म है और उसके बूढ़े पिताजी वो बूढ़े हैं और उन्हें ठंड लग रही है, उनकी तबीयत बिगड़ सकती है। तो टैरो यही सोच रहा था कि काश मेरे पिताजी को भी ठंड ना लगे। And with that he began to chop even faster और ये सोचते हुए वो और तेज़ी से चॉप करने लगा। Thinking of the extra money he must earn to buy the sake to warm the old man's bones उसने और ज़्यादा मेहनत की ये सोच करके कि अगर मैं और लकड़ियाँ काटूँगा तो मुझे और ज़्यादा पैसे मिलेंगे। फिर मैं उन और ज़्यादा पैसों से अपने पिताजी के लिए साके खरीद सकूँगा ताकि वो उसे पी सके और उन्हें आराम मिल सके। उनकी हड्डियों की कड़कड़ाहट जो है, जो उन्हें ठंड लग रही है, वो सब कुछ शांत हो सके और उनके पापा जी रिलैक्स फील करें। Then suddenly Taro stop chopping फिर अचानक से टैरो ने चॉपिंग बंद कर दी, काटना बंद कर दिया। What was that sound he heard उसने वो कौन सी आवाज़ सुनी? Could it be could it possibly be rushing water क्या वो एक पानी के रश करने की या आने की, गिरने की आवाज़ हो सकती है? Taro could not remember ever seeing or hearing a rushing stream in the part of the forest Taro को याद नहीं है कि उसने लास्ट टाइम या कभी भी उस जंगल के किनारे किसी नहर को या किसी पानी की रिवर की ट्रिब्यूटरीज होती हैं, ठीक, कोई छोटी स्ट्रीम, छोटा सा पानी का एक बहाव कह लो, ठीक है, ऐसा कुछ आने की आवाज़ उसने पहले कभी नहीं सुनी थी, कभी भी नहीं। He was thirsty, वो इतना काम कर रहा था कि he was thirsty, उसे बहुत ज़ोर से प्यास लगी थी। The axe dropped out of his hands and he ran in the direction of the sound. वो इतना प्यासा था कि एक्स, एक्स मतलब कुल्हाड़ी, जिस कुल्हाड़ी से वो लकड़ियाँ काट रहा था, ठीक, वो उसके हाथ से छूट गई, गिर गई, और वो पानी का जो साउंड आ रहा था, पानी की जो गिरने की आवाज़ आ रही थी, वो उसकी तरफ भागा। Taro saw a beautiful little waterfall hidden behind a rock. जब टैरो उधर पहुंचा तो उसने क्या देखा? उसने देखा कि एक बहुत ही खूबसूरत लिटिल वाटरफॉल, छोटा सा झरना, अ, पत्थरों के पीछे से गिर रहा था। Kneeling at the place where the water flowed quick quietly, he cupped a little in his hands and put it to his lips. जब वो वहाँ पर पहुंचा तो वो अपने घुटनों के बल पे बैठा और उसने थोड़ा सा पानी अपने हाथों में उठाया और put it to his lips, अपने होठों पर लगाया। वॉज इट वाटर? क्या वो पानी था? और वॉज इट साके? या वो साके था? He tasted it again and again. वो बार बार उसे टेस्ट करता रहा ये पता करने के लिए कि ये पानी है या साके है। He all, sorry, again and again and always it was the delicious sake instead of cold water. और जितने भी बार उसने उस पानी को पिया तो उसने रियलाइज़ किया कि ये तो पानी है ही नहीं, ये तो साके है, ये ठंडा पानी नहीं है, ये साके है। Taro quickly, sorry, Taro quickly filled the pitcher he had with him and hurried home. फिर टैरो ने क्विकली क्या किया, पिचर, पिचर मतलब एक तरह का पॉट, छोटा सा पॉट होता है जो कि लोग ट्रैवल करते टाइम अपने साथ लेके घूमते हैं। उस पॉट में वो लोग पानी रखते हैं ताकि रास्ते में उन्हें प्यास लगे तो फिर वो उस पॉट से पानी पी सकें। तो टैरो ने तुरंत उस पिचर में फटाफट से सारा पानी भर लिया, पानी नहीं सॉरी साके भर लिया और घर की तरफ लौट चला। The old man was delighted with the sake. जो बुढ़े, जो बूढ़े थे, जो उसके, अ, दादाजी थे, सॉरी सॉरी दादाजी नहीं थे, उनके पापा थे, ठीक है। The old man was delighted with the sake. जो ओल्ड मैन था वो साके को पा करके बहुत ही खुश हुए। After only one swallow of the liquid he stopped shivering and did a little dance in the middle of the floor. थोड़ा सा ही लिक्विड पीने के बाद उनके पापा जो काँप रहे थे, शिवरिंग मतलब काँपना, ठीक है, वो शांत हो गए, वो काँपना उनका बंद हो गया। और फिर वो थोड़ा सा डांस करने लगे middle of the floor. Floor जो होती है, फर्श जो होती है, उसके बीचों बीच खड़े होकर के वो थोड़ा डांस करने लगे।
ठीक है बच्चों, तो आज हम लोग इस सेवन्थ पैराग्राफ तक ही इसे रखते हैं। इसको आप दोबारा से रीड करेंगे टिल सेवेंथ, और आपको ये जितनी भी इम्पोर्टेंट स्पेलिंग्स लगती हैं, जो भी आपको वर्ड्स में प्रॉब्लम है, वो आप यहाँ से नोट डाउन करेंगे और उसकी मीनिंग सर्च करेंगे, और नहीं समझ में आएगा तो फिर मुझसे पूछेंगे। नेक्स्ट क्लास हमारी जब भी होगी तो हम उसमें अगले पैरा से हम स्टार्ट करेंगे। एम आई क्लियर? तो यहाँ तक आई होप आपको इतनी स्टोरी समझ में आ गई हो, और इतनी स्टोरी समझ में आ जा आ गई है तो बहुत अच्छी बात है। दोबारा से इसे रीड करेंगे। नेक्स्ट डे जब भी हम क्लास लेंगे तो हम इसके आगे का पैरा कंटिन्यू करेंगे, जो कि आई गेस थर्टीन पैराग्राफ्स हैं, सेवन हमने कंप्लीट कर लिए हैं, रिमेनिंग के सिक्स पैराग्राफ्स हम नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट करेंगे। एक दिन में बहुत ज़्यादा पढ़ा दूंगी तो फिर आप पढ़ोगे नहीं, तो इतने जितना भी मैंने पढ़ाया है उसे आप दोबारा रीड करेंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड्स को अंडरलाइन करके जिन जो भी मीनिंग मैंने समझाई है उसे लिख लेंगे, और अगर किसी वर्ड की मीनिंग में प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझसे पूछ लेंगे। ठीक है, तो टैरो की कहानी को अभी यहीं पर पॉज लगाते हैं और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye class.